इस वीडियो में हम आपको as well as का concept बताएंगे ठीक है तो as well as क्या करता है दो subject को जोडने का काम करता है इसका मतलब होता है दोस्तों साथ ही साथ ठीक है तो दो subject को बेसिकली जोडने का काम करता है वो noun भी हो सकते हैं, pronoun भी हो सकते हैं ठीक है जो आप वहाँ पे verb का use करोगे तो वहाँ पे आप first subject के coding यूज़ करोगे जैसे एक example है, राम as well as his parent राम और साथी साथ उसके parents is going to similar तो यहाँ पे जो ये is है, यानि कि जो ये is है ये आपकी राम के according यूज़ हो रही है यानि कि first subject के according हो रही है इससे इसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है तो ये आपके sporting error में काम आएगा ये concept अगर वीडियो पसंद आयो हो तो वीडियो के लाइक करना और ऐसी amazing वीडियो देखने के मारे चैनल को जरूर subscribe करना मिलते हैं अगली वीडियो में